एक ऐसा देश जहाँ पर टॉयलेट यूज़ करने के बाद अगर आप फ्लश नहीं करते तो आपको 150 डॉलर तक का फ़ाइन भरना पड़ सकता है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल सही सुना आपने। अगर आप गलती से भी च्युइंगम खाते हुए पकड़े गए तो आपको जेल भी हो सकती है। दोस्तों, जितना खूबसूरत ये देश है, वैसे ही यहाँ के खतरनाक कानून हैं। यहाँ के खूबसूरत बीचेस, नाइट लाइफ, पार्टियाँ और यहाँ की लाइफ स्टाइल आपको हैरान कर देंगी। दोस्तों तो मैं बात करने जा रही हूँ सिंगापुर देश के बारे में। तो चलिए आगे चलते हैं वीडियो में सिंगापुर देश की शहर पर। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट किया है तो इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। दोस्तों, सिंगापुर की टोटल पॉपुलेशन 60 लाख के आसपास है। ये देश 700 स्क्वायर किलोमीटर के क्षेत्रफल पर फैला हुआ है और यहाँ पर कोई गाँव तो है ही नहीं। यहाँ पर कुल मिलाकर तिरसठ आइलैंड है। कहा जाता है कि अगर आप इस देश को घूमना चाहें तो आप एक ही दिन में इसे पूरा घूम सकते हैं। सिंगापुर में साफ सफाई को लेकर बहुत कड़े नियम हैं। यहाँ पर कोई भी इंसान गंदगी फैला ही नहीं सकता। यही वजह है कि आज के दिन सिंगापुर में चिंगम खाने पर पूरी तरह से पाबंदी लगा दी गई है। सिंगापुर में चार ऑफिशियल लैंग्वेज बोली जाती है। इंग्लिश, चाइनीज़ और तमिल बोली जाती है। जी हाँ, आपने सही सुना, यहाँ पर तमिल भी बोली जाती है। लेकिन साथ साथ एक भाषा और है जिसका नाम है सिंग्लिश। सिंग्लिश क्या है वो भी यहाँ लोग बहुत बोलते हैं। तो दोस्तों, ये इंग्लिश और यहाँ की बेसिक लैंग्वेजेस को मिलाकर बोली जाती है। जैसे कि हमारे यहाँ इंग्लिश और हिंदी को मिक्स करने के बाद इंग्लिश होती है। सिंगापुर के लोगों के बीच में दही खाना बहुत पॉपुलर है। यहाँ के लोग हर खाने के साथ साथ दही का इस्तेमाल ज़रूर करते हैं। सिंगापुर के लोग बहुत हेल्दी लाइफ जीते हैं। जब दही खाएँगे तो हेल्दी तो होंगे ही और ये बहुत ही फिट भी माने जाते हैं। सिंगापुर में एक जगह ऐसी है जिसका नाम है चाइना टाउन। यहाँ कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो आप नहीं खा सकते। इस देश में लोग खाने पीने के मामले में बहुत एक्सपर्ट होते हैं। वीकेंड पर तो यहाँ के लोग आउटिंग पर निकल जाते हैं। लाखों टिमटिमाते डिजाइनर्स लाइटों से लैस यहाँ की रातें रोशनी से जगमगाती रहती हैं। सिंगापुर में डाइवर बुगेज मरीना बे में पोर्ट का रोमांचकारी सफ़र सिंगापुर को और भी ज़्यादा आकर्षित बना देता है। यहाँ का मार्केट सिंगापुर नाइट क्लब को दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे शानदार नाइट क्लब माना जाता है। अगर आपको इस देश में जाने का मौका मिले तो आप यहाँ की नाइट लाइफ का मज़ा लेना बिल्कुल भी ना भूलें। यहाँ के लोग बहुत ही मेहनती होते हैं और दुनिया भर से बड़ी बड़ी कंपनियाँ यहाँ इन्वेस्ट करने आती हैं। दोस्तों, आपको पता है कि कौन सा देश ऐसा है जहाँ के लोगों का आईक्यू लेवल सबसे तेज होता है? इस मामले में भी सिंगापुर पहले नंबर पर आता है। इस छोटे से देश से बहुत कुछ सीखने की ज़रूरत है। यहाँ के लोग सबसे ज़्यादा इंटेलिजेंट होते हैं और यहाँ का आईक्यू लेवल 107 औसतन है। यही वजह है सिंगापुर के लोग बहुत क्रिएटिव भी माने जाते हैं। साथ ही साथ यहाँ के लोग अपनी कोई भी प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व भी कर लेते हैं। जैसा कि हमने आपको बताया, इस देश में सब कुछ नियम कानून चलता है।
यहाँ पर अगर गलती से आपने पब्लिक टॉयलेट यूज़ करने के बाद अगर आपने फ्लश नहीं किया तो समझिए आपको डेढ़ सौ डॉलर का फ़ाइन देना पड़ सकता है। ऐसी बातों को लेकर सिंगापुर में बहुत कड़े नियम हैं। दोस्तों, सिंगापुर का लार्जेस्ट वाटरफॉल भी सिंगापुर में मौजूद है। अगर आपने कभी नाम सुना हो famous palace gardens by the way का तो ये ही है वो इंडोर वाटरफॉल, जिसकी खूबसूरती देखने के बाद ही ये समझ आता है कि ये इतना शानदार कैसे है। और यहाँ घूमने की बड़े संख्या में टूरिस्ट आते हैं। करप्शन जैसी दुनिया की बीमारी यहाँ है ही नहीं। जी हाँ, यहाँ सिंगापुर में घोटाले नाम की कोई भी चीज़ नहीं है। यहाँ तो किसी को कोई भी काम करने के लिए पैसे नहीं देता और ना कोई लेता है। अगर गलती से किसी ने रिश्वत ली भी तो तो ज़िंदगी भर के लिए जेल चला जाएगा। तभी तो ये देश इतना आगे है। इसके साथ ही आपको बता दूँ कि सिंगापुर में ज़ीरो परसेंट क्राइम रेट है। ये एक ऐसा देश है, अगर कोई भी सामान आप यहाँ छोड़कर गए तो वो सामान आपको वहीं मिलेगा। ये इस देश की खासियत है। तो दोस्तों, ये था सिंगापुर का एपिसोड। अगर अच्छा लगा तो इसे एक लाइक देना बिल्कुल भी ना भूलें।